Hello friends, welcome back to flyair. दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बात करूंगा Indigo एयरलाइंस में जो वॉक इन इंटरव्यू चल रहे हैं उनके बारे में। वॉक इन इंटरव्यू का सबसे बड़ा फायदा यह होता है नॉर्मल जो इंटरव्यू से कि आप डायरेक्टली वहां पर जा सकते हैं इंटरव्यू के लिए। नॉर्मल जो इंटरव्यू होते हैं उसमें सबसे पहले आपको अप्लाई करना होता है। अप्लाई करने के बाद अगर आपका रिज्यूम शॉर्टलिस्ट होता है तब फिर आपके पास एक मेल आती है इंटरव्यू के लिए, इन्विटेशन मेल। लेकिन वॉक इन इंटरव्यू में ऐसा कुछ भी नहीं होता है। दोस्तों, यहाँ वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको एक बात बताना चाहता हूँ, जॉब ढूंढने का एक Mobile Application मुझे मिला है जिसको मैंने खुद चेक किया, वो सही है। लिंक उसका वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है, आप उसे क्लिक कीजिए, इंस्टॉल कीजिए, अपने डिटेल को फिलअप कीजिए और अपने अकॉर्डिंग आपको जो भी जॉब ढूंढना है जॉब ढूंढिए। इस जॉब में पैसे नहीं लगते, इस ऐप के थ्रू पैसे नहीं लगते। अब मैं आपको जो बताने जा रहा हूं वो वॉक इन इंटरव्यू का प्रोसेस है। सबसे पहले आप अगर एलिजिबल हैं, जिसके रिगार्डिंग मैं वीडियो में आगे बताऊंगा, उसके रिगार्डिंग आपको Indigo की वेबसाइट पर जाकर अप्लाई करना है। अप्लाई कैसे करना है उसके लिए ऊपर आई बटन में आप देख पा रहे हैं एयरलाइन में कैसे अप्लाई करें, या फिर इसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी डाल रखा है। वहां मैंने स्टेप बाय स्टेप बता रखा है कि Indigo में किस तरह से आपको रजिस्टर करना है, यानी साइन अप करना है, उसके बाद किस तरह से आपको अपने प्रोफाइल को वेरीफाई करना है और फाइनली किस तरह से आपको लॉगिन करके पूरा डिटेल फिलअप करना है। तो एक बार जब आप लॉगिन करके डिटेल फिलअप करते हैं, अप्लाई करते हैं, तो अप्लाई करने के तुरंत बाद या तो आपके मेल पर या फिर इंस्टेंटली वही जो स्क्रीन होता है जहां पर आप अप्लाई कर रहे होते हैं वहां पर एक 6 डिजिट का कोड आता है। उस कोड को आपको नोट कर लेना है और आपको अपने रिज्यूम, अपडेटेड रिज्यूम को लेकर और जो भी आपकी डिटेल्स हैं, डॉक्यूमेंट्स हैं लाइक पासपोर्ट वगैरह, इन सबको लेकर और जो भी एडिशनल सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स हैं ग्रेजुएशन के, या फिर अगर ट्वेल्थ बेसिस पर जा रहे हैं तो ट्वेल्थ के डॉक्यूमेंट्स, यानी कि जो भी आपके सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स हैं जो आपने रिज्यूम में या फिर जो आपने फॉर्म फिलअप करते वक्त बताया है उनकी जेरोक्स कॉपी लेकर आपको चले जाना है उस जगह पे जहां के लिए आपने अप्लाई किया है। जैसे आज के इस वीडियो में 3 जगह के लिए इंटरव्यू हो रहे हैं, वॉक इन इंटरव्यू, जो कि ट्वेंटी नाइन्थ, थर्टी फर्स्ट और फर्स्ट को होने वाले हैं डिफरेंट जगह पे। तो दोस्तों, यहां एक बात कहना चाहूंगा, आपको रिज्यूम देने से पहले, यानी कि इंटरव्यू के लोकेशन पे जाने के बाद रिज्यूम देने से पहले, ये जो 6 डिजिट का कोड है जो एप्लीकेशन करने के बाद, जो अप्लाई करने के बाद आपको मिला है, उसे अपने रिज्यूम के ऊपर सबसे टॉप में लिख देना है और उसके बाद चले जाना है इंटरव्यू के लिए। ये बात रही आपको जाने से पहले एप्लीकेशन प्रोसेस की। और दोस्तों, अब बात करते हैं हम इंटरव्यू कहाँ कहाँ होने वाले हैं। लेकिन उसके पहले अगर मेरी बातें आपको अच्छी लग रही हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। इसके अलावा कुछ और भी पूछना, समझना, जानना होगा तो मेरे जो इंस्टाग्राम चैनल है flyair इंडिया, वहां पर मुझसे कनेक्ट जरूर हो लीजिएगा। सो फ्रेंड्स, आज की ये जो वैकेंसीज हैं 3 वॉक इन इंटरव्यू जो कि काफी अर्जेंट हैं। ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ मार्च को हैदराबाद में जो सबसे पहली vacancy है जो कि वॉक इन इंटरव्यू होने वाला है, ये है सिक्योरिटी कस्टमर सर्विस रैंप के लिए। जो अगली vacancy है वो आपको बेंगलुरु में हो रही है, जो अभी वीडियो के स्क्रीन पर डिटेल देख पा रहे हैं ये उसका डिटेल है। और फर्स्ट ऑफ अप्रैल को जो वॉक इन इंटरव्यू होने वाले हैं वो आपको चेन्नई में होने वाले हैं। अब बात करते हैं इन सभी वैकेंसीज के बारे में, इन सभी जो वॉक इन इंटरव्यूज हैं इनकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। दोस्तों, ये तीनों जो वॉक इन इंटरव्यू हैं इसके लिए आप ग्रेजुएट होने चाहिए, एज आपकी 18 टू 27 इयर्स होनी चाहिए। कोई भी विजिबल टैटू, यानी कि यहाँ पे विजिबल टैटू, यहाँ पे विजिबल टैटू नहीं होने चाहिए। बॉडी के अंदर कहीं छुपा हो कोई फर्क नहीं पड़ता। इंटरव्यू इंग्लिश में होता है, इसलिए इंग्लिश स्पीकिंग ज़रूरी है। आप इंग्लिश बोल सकें, समझ सकें, इतना ज़रूर बोलें कि इंटरव्यू को आप क्लियर कर लें। इंटरव्यू होने के बाद, जॉब मिलने के बाद इंग्लिश न भी बोलें तो काम चल जाता है। अब बात आती है मैंडेटरी रिक्वायरमेंट्स की। मैंडेटरी रिक्वायरमेंट्स में अगर आप कस्टमर सर्विस के लिए अप्लाई कर रहे हैं, जैसा कि मैंने बताया, ये जो vacancy है, ये जो इंटरव्यू होने वाले हैं, सिक्योरिटी, कस्टमर सर्विस और रैंप के अलावा जीएससी और केटरिंग के लिए भी ये वैकेंसीज हैं। तो कस्टमर सर्विस वाले जॉब के लिए आप कस्टमर सेवी होने चाहिए, आपकी इंग्लिश स्पीकिंग अच्छी होनी चाहिए, प्लेजेंट पर्सनालिटी होनी चाहिए, आप कूल काम होने चाहिए। रैंप और सिक्योरिटी के लिए आप टफ होने चाहिए, किसी भी इन्वायरमेंट में आप खुद को अडॉप्ट कर सकें। आपको रैंप पे काम करना पड़ता है, धूप, बारिश, गर्मी, बरसात, हर जगह आपको बैठा रहना पड़ता है। और अब बात आती है प्रेफरेंस की। अगर आपके पास कस्टमर सर्विस का एक्सपीरियंस है तो आपको कस्टमर सर्विस में फायदा मिलेगा। एनसीसी बैकग्राउंड आपके पास अगर है या फिर बेसिक एफसे का सर्टिफिकेट्स हैं तो आपको सिक्योरिटी में, और अगर आपका ट्वेल्थ में साइंस मैथ है और इसके अलावा आपके पास लोड एंड ट्रिम का सर्टिफिकेट है तो आपको रैंप में मिलेगा प्रेफरेंस। तो दोस्तों, आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। जो भी डिटेल मैंने बताया उसको ध्यान से देखिएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में बहुत सारे मैंने लिंक दे रखे हैं, वहां पर जाकर आप ट्राई कीजिएगा। और जिस ऐप के बारे में बताया उस पर क्लिक करके इंस्टॉल करके वहां भी आप जॉब ढूंढिएगा।